After studying the Born Haber cycle, now we will study about the hydration energy and solubility of ionic compounds. जल योजन ऊर्जा क्या है और आयनिक यौगिकों की विलेयता को हम विस्तार से पढ़ेंगे। जल योजन ऊर्जा, उच्च परावैद्युत स्थिरांक वाले जितने भी अणु होते हैं वो पोलर होते हैं। तो जैसे उदाहरण के लिए हम ले लें जल, तो जल में क्या होगा, जो ऑक्सीजन है वो पार्शली नेगेटिवली चार्ज है और हाइड्रोजन जो है वो पार्शली पॉजिटिवली चार्ज है। यहाँ डायग्राम में हम देख सकते हैं H two O, O is partially negatively charge and hydrogen is partially positively charge. अब जब एक आयनिक कंपाउंड, जैसे उदाहरण के लिए N A plus C L minus हम ले लें, वो जल के संपर्क में आता है, जब वो जल के कांटेक्ट में आता है तो सोडियम प्लस क्या करता है, वो ऑक्सीजन माइनस ओ माइनस को अपनी तरफ आकर्षित करता है, जबकि क्लोराइड क्या करता है, वो एच प्लस को अपनी तरफ आकर्षित करता है। तो इस प्रकार जो जल अणु है वो आयन को क्रिस्टल लैटिस से अलग कर देता है, यानी कि जल में जैसे ही हमने डिज़ोल्व किया तो उसके लैटिस से ये जल उन आयन्स को अलग-अलग करने में सहायता प्रदान करता है। तो ऐसी property, the property by virtue of which the water molecule surrounds the ions is called hydration. जो जल के अणुओं को आयन सराउंड करते हैं तो ऐसी प्रॉपर्टी को हम जलयोजन कहते हैं, और इस प्रक्रिया में जो ऊर्जा निकलती है उसे हम HYDRATION ENERGY या जलयोजन ऊर्जा कहते हैं। अब हाइड्रोजन बंध के कारण क्या होता है, मॉलिक्यूल अपने आप को विभिन्न परतों में व्यवस्थित कर लेता है, it arranges itself into different layers. अब हम कह सकते हैं कि डायपोल मोमेंट जो एच एफ का है वो हाई है, फिर भी वो एक अच्छा सॉल्वेंट नहीं है, हाइड्रोजन बॉन्ड भी उसमें प्रेजेंट है, क्योंकि एच एफ एक वीक बेस है कंपेयर टू वाटर। वाटर की तुलना में, जल की तुलना में ये एक वीक बेस है, और also it is a weak electron donor. ये जल की तुलना में एक वीक इलेक्ट्रॉन डोनर भी है, इसलिए ये कैटायंस को सॉल्वोलिसिस की प्रक्रिया से स्थायी बनाने में समर्थ नहीं होता है। It is not able to stabilize cations by solvolysis process. Now the free ions, they get hydrated and become stable, and the energy released in this process is called hydration energy. तो इस पूरी प्रक्रिया में जल योजन जो HYDRATION हुआ और उसमें जो ENERGY release हुई उसे हम HYDRATION ENERGY कहते हैं। ये जो पूरा प्रोसेस है ये आयन के आकार पर निर्भर करता है। जितना छोटा आकार होगा न्यूक्लियर चार्ज, अ, उसमें अधिक होगा और वो अधिक स्टेबल होगा। The small ion with more than one nuclear charge is more stable. As the ionic radius increases, hydration energy decreases. जैसे जैसे आयनिक त्रिज्या बढ़ेगी और जल योजन ऊर्जा घटेगी, इसका भी आपस में एक लिंक है कि लैटिस एनर्जी से यदि HYDRATION ENERGY अधिक होती है तो वो जल में अविलेय होता है और HYDRATION ENERGY यदि लैटिस एनर्जी से अधिक है तो वो विलेय होगा। तो जितना अधिक सॉल्युबिलिटी होगी कंपाउंड की उतनी ही उसकी नेगेटिव HYDRATION ENERGY होगी। For solubility of ionic compounds, the crystal lattice has to be destroyed and the energy required for this should be greater than the lattice energy. तो कोई भी लैटिस का किसी भी सॉल्वेंट में विलय होने के लिए उसका टूटना बहुत आवश्यक है और जब लैटिस टूटता है तभी वह कंपाउंड जो है वो सॉल्यूबल होता है किसी भी सॉल्वेंट में। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जालक ऊर्जा यदि अधिक होगी जलयोजन ऊर्जा से तो वो इनसॉल्यूबल होगा वाटर में, और यदि HYDRATION ENERGY जलयोजन ऊर्जा अधिक होगी जालक ऊर्जा से तो वो कंपाउंड जो है वो जल में विलय होगा। दूसरा फैक्टर जो आयनिक कंपाउंड्स की सॉल्युबिलिटी को इफेक्ट करता है वो है entropy change. Now what are the factors affecting solubility of ionic compounds? जो आयनिक यौगिक हैं उनकी विलेयता को प्रभावित करने वाले क्या-क्या कारक हैं उनके विषय में हम चर्चा करेंगे। तो पहला जो पॉइंट है वो है solute solvent attractions. Strong solute solvent attractions increase solubility of ionic compounds. Solute और सॉल्वेंट का जितना अधिक अट्रैक्शन होगा, जितना अधिक उनमें आकर्षण होगा, उतना ही आयनिक यौगिक सॉल्यूबल होंगे। और जो आयनिक यौगिक हैं ये पोलर सॉल्वेंट्स में मैक्सिमम सॉल्यूबल होते हैं। पोलर सॉल्वेंट जैसे कि जल का हम उदाहरण ले लें, क्योंकि जो, अ, सॉलिड के जो आयंस हैं ये पोलर सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स में स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होते हैं, आकर्षित हो जाते हैं, इसलिए ये, अ, पोलर सॉल्वेंट्स में आसानी से विलय होते हैं। दूसरा जो फैक्टर है वो है कॉमन आयन इफेक्ट, सम आयन प्रभाव जिसको हम कहते हैं। तो आयनिक यौगिक जो हैं ऐसे सॉल्वेंट्स में कम सॉल्यूबल होंगे जिनमें कॉमन आयन होगा। जैसे उदाहरण के लिए हम ले लें कैल्शियम सल्फेट, वो पानी में लेस सॉल्यूबल है, स्लाइटली सॉल्यूबल है। यहाँ इस इक्वेशन में हम देख सकते हैं कि कैल्शियम सल्फेट जो सॉलिड है वो कैल्शियम प्लस टू और सल्फेट माइनस टू में, अ, टूट जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। तो क्योंकि इनमें एक, अ, कॉमन आयन है, कॉमन आयन होने के कारण इसकी सॉल्युबिलिटी इफेक्टेड होती है। तीसरा है तापमान, टेम्परेचर। तो जैसे जैसे हम तापमान बढ़ाएँगे सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, किसी भी आयनिक कंपाउंड की सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, क्योंकि इस सॉल्यूशन ये सो, जो सॉल्यूशन प्रोसेस है ये होगा एंडोथर्मिक। ज-, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा विलेयता भी बढ़ेगी।
अब जब हम बात कर रहे थे कॉमन आयन इफेक्ट की भी, तो तब भी हमने कैल्शियम सल्फेट का एग्जाम्पल लिया था। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि कैल्शियम सल्फेट सॉलिड जब उसको हीट दी गई तो वो calcium aqueous and sulphate minus, मतलब calcium plus two and sulphate में टूट करके अलग हो गया है। ली शैटलियर प्रिंसिपल के अनुसार क्या होता है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा, यानी कि हीट हम ऐड करेंगे, तो वो इक्विलिब्रियम की पोजीशन को राइट में शिफ्ट कर देगा और कंपाउंड मोर सॉल्युबल हो जाएगा। नेक्स्ट है ionic size. More the lattice energy lesser is the solubility. जितना अधिक जालक ऊर्जा का मान होगा उतनी ही कम उसकी विलेयता होगी और more will be its solvation energy, तो more will be the solubility. तो जैसे जैसे एनायन का साइज़ इंक्रीज़ होगा लैटिस ENERGY डिक्रीज़ होगी और सॉल्युबिलिटी इंक्रीज़ होगी। तो ये इस प्रकार से देखिए सॉल्युबिलिटी इस तरह से बढ़ेगी, लिथियम फ्लोराइड, फिर लिथियम क्लोराइड, फिर lithium bromide, lithium iodide. Caesium के केस में भी ऐसे ही caesium fluoride, caesium chloride, caesium bromide and caesium iodide. तो similarly due to large size of cation the solubility decreases. ऐसे ही जब कैटायन का जो साइज़ है वो लार्ज होगा, बड़ा होगा, तो सॉल्युबिलिटी घटेगी, जैसे magnesium sulphate, calcium sulphate, strontium sulphate और बेरियम सल्फेट। तो मैग्नीशियम सल्फेट की देखिए ज़्यादा, फिर कैल्शियम सल्फेट, फिर strontium sulphate and then barium sulphate. जो फैक्टर और जो इफेक्ट करता है सॉल्युबिलिटी ऑफ आयनिक कंपाउंड्स को वो है आयनिक चार्ज, आयनिक आवेश। जितना अधिक आयनिक आवेश होगा उतनी ही कम विलेयता होगी। जैसे कि हम देख सकते हैं कार्बोनेट्स में फॉस्फेट्स, सल्फेट्स, ये जितने भी पॉलीवैलेंट कंपाउंड्स हैं ये कम विलेय हैं।